भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत ने हरियाणा के करनाल में किसानों पर हुए लाठीचार्ज का विरोध जताया और किसान नेता राकेश टिकैत ने इस दौरान कहा कि देश में सरकारी तालिबानों का कब्जा हो चुका है। दरअसल हरियाणा के नूंह में किसान नेता टिकैत ने आयोजित की गई महापंचायत में शिरकत की,
जिसके बाद मीडिया से बात करते हुए राकेश टिकैत ने कहा कि देश में सरकारी तालिबानों के कमांडर मौजूद हैं। इन कमांडरों की पहचान करनी होगी। जिन्होंने आदेश दिया सर फोड़ने का वही कमांडर है। आपको बता दें कि हरियाणा में चुनावों की तैयारियों पर मंथन करने के लिए करनाल में प्रस्तावित BJP की प्रदेश स्तरीय बैठक का विरोध करने पर किसानों पर लाठीचार्ज किया गया है।
शनिवार को इस विरोध प्रदर्शन के दौरान पुलिस ने न केवल किसानों पर लाठियां भांजी, बल्कि जवाब में किसानों ने पुलिस पर भी पत्थर बरसाए, जिसके बाद करीब 20 किसान घायल हो गए थे।
देश पे सरकारी तालिबानों का कब्जा हो चुका है। देश में सरकारी तालिबानों के कमांडर मौजूद है। इन कमांडरों की पहचान करनी पड़ेगी।
कौन कमांडर है सर इसका?
ये जो उसने आदेश दिया सिर्फ फोड़ने का, वही तो कमांडर है।
सीएम साहब भी आज करनाल में अभी सुबह जा रहे हैं।
हाँ, तो करनाल में तो वो तो दिखाएंगे ना कि मैं सरकारी तालिबानों का कमांडर हूं, मैं भी मैं पुलिस फोर्स के दम पे यहाँ पे हूँ और आए मेरे सामने किसान पुलिस फोर्स की ताकत पे वो कब्जा करना चाहते हैं पूरे देश में।
सर वीडियो जो वायरल हो रही है उसको क्या कहेंगे जो वीडियो?
कह तो दिया ना सरकारी तालिबानों का कमांडर, और क्या को।